Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों आज मैं स्किल टेस्ट के अंतर्गत सॉकर टेस्ट यानी फुटबॉल टेस्ट के बारे में बता रही हूँ। दोस्तों इसके अंतर्गत McDonald soccer test, Johnson soccer test, Crew soccer test आता है। इन तीनों के बारे में जो इम्पोर्टेंट पॉइंट आपके एग्जाम उसी को यहाँ पे बताने वाली हूँ। दोस्तों इससे पहले मैं कहना चाहूँगी कि यदि आप physical education के किसी भी competitive exams T G T, P G T, K V S, N V S की प्रिपरेशन कर रहे हैं सिलेबस के अकॉर्डिंग, तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग हैं। उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। एंड दोस्तों डेली बेसिस पे प्रीवियस ईयर के एमसीक्यूज क्वेश्चंस सीरीज दिए जा रहे हैं, उसका प्रैक्टिस करना ना भूलिए। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के टॉपिक सॉकर टेस्ट के अंतर्गत मुख्य मुख्य टॉपिक के बारे में। दोस्तों सॉकर टेस्ट सॉकर फुटबॉल को ही कहा जाता है, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा दोस्तों। इसके अंतर्गत McDonald soccer test यानी M C Donald soccer test, Johnson soccer test, Crew soccer test, तीन टेस्ट आते हैं। इसको याद करने के लिए ट्रिक है दोस्तों एम जे सी इक्यावन तिरसठ अड़सठ, यानी कि यम से एम सी डोनाल्ड यानी कि मैकडोनाल्ड सॉकर टेस्ट जो उन्नीस सौ इक्यावन में बनाया गया, जे से Johnson soccer test जो उन्नीस सौ तिरसठ में बनाया गया, सी से क्रेव सॉकर टेस्ट जो उन्नीस सौ अड़सठ में बनाया गया। तो एम जे सी इक्यावन तिरसठ अड़सठ, इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे M C Donald soccer test यानी मैकडोनाल्ड सॉकर टेस्ट के बारे में। दोस्तों यह उन्नीस सौ इक्यावन में लियोर्ड जी एम सी डोनाल्ड द्वारा स्प्रिंगफील्ड कॉलेज में विश्वविद्यालय के खिलाड़ियों के लिए सर्वप्रथम बनाया गया। दोस्तों इसकी रिलायबिलिटी जो होती है नाइन पॉइंट दशमलव नाइन फोर होता है। दोस्तों इसका पर्पज क्या है, यह खिलाड़ियों की जनरल सॉकर प्लेइंग एबिलिटी के अंतर्गत फुटबॉल खेल में किकिंग बॉलिंग एबिलिटी को मापना इसका पर्पज है। दोस्तों इस टेस्ट में कौन कौन से इक्विपमेंट की जरूरत होती है, तो इसमें दोस्तों एक किक बोर्ड यानी कि बैक बोर्ड भी कह सकते हैं होता है, जिसे कि वाइड यानी कि चौड़ाई तीस फीट, हाइट यानी ऊंचाई साढ़े ग्यारह फीट यानी ग्यारह दशमलव पाँच फीट होता है। और तीन फुटबॉल होते हैं, एक प्रारंभिक यानी स्टार्टिंग लाइन पर रखा जाता है, दो अन्य फुटबॉल होते हैं। एंड मार्किंग पाउडर होता है, स्टॉप वॉच होता है, विसिल होता है, पेन पेंसिल और पेपर होता है। अब बात करते हैं कि यह टेस्ट एरिया मेजरमेंट में कैसे किया जाता है, इसका टेस्ट एरिया कैसे होता है। तो दोस्तों जैसा कि सबसे पहले एक दीवार पे तीस फीट चौड़ा और साढ़े ग्यारह फीट ऊंचा एक किक बोर्ड बनाते हैं। फिर बोर्ड यानी दीवार से नौ फीट की दूरी पर एक स्टार्टिंग लाइन यानी प्रारंभिक रेखा, जिसे किकिंग लाइन भी बोलते हैं, खींचते हैं। फिर प्रारंभिक रेखा के नौ फीट की दूरी पर एक और रेखा खींची जाती है, जिसके पीछे दो अतिरिक्त फुटबॉल रखे जाते हैं। ये तो हो गया टेस्ट एरिया मेजरमेंट। अब इसके टेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन यानी कि टेस्ट प्रोसीजर जो प्रक्रिया होती है कैसे किया जाता है। तो दोस्तों सबसे पहले खिलाड़ी या प्रतिभागी को प्रारंभिक रेखा यानी किक रेखा पर फुटबॉल के साथ खड़ा कराया जाता है। जैसे ही परीक्षक गो का संकेत देता है, खिलाड़ी किक बोर्ड पर किक करना शुरू कर देता है तथा स्टॉप वॉच को भी चालू कर दिया जाता है। खिलाड़ी को तीस सेकेंड में अधिक से अधिक बार किक बोर्ड पर किक करना होता है फुटबॉल से। ऐसे उसके चार मौके यानी कि चार ट्रायल दिए जाते हैं और चारों ट्रायल को गिना जाएगा। फिर किक बोर्ड से दोस्तों यदि बॉल किक बोर्ड से टकरा कर खिलाड़ी के पैर से टकरा कर या इधर उधर चली जाती है तो खिलाड़ी भागकर फुटबॉल को नहीं लाएगा। और जो दो अतिरिक्त इसके अतिरिक्त स्टार्टिंग लाइन से नौ फीट की दूरी पर दो अतिरिक्त फुटबॉल रखी होती है उसको ला सकता है और दोबारा किक कर सकता है, दोबारा किक करना शुरू कर सकता है। इस बीच स्टॉप वॉच को बंद नहीं किया जाएगा, वो चालू रहेगा। ये तो हुआ प्रोसीजर कैसे किया जाता है। अब इसका स्कोरिंग कैसे किया जाता है तो दोस्तों तीस तीस सेकेंड के चार ट्रायल दिए जाते हैं और प्रत्येक ट्रायल के बीच तीस सेकेंड का रेस्ट दिया जाता है। और प्रत्येक ट्रायल में खिलाड़ी द्वारा किए गए कुल वैलिड किक को नोट किया जाता है।
और खिलाड़ी का अंतिम स्कोर कैसे नोट किया जाता है? चार ट्रायल होता है, चार ट्रायल में से तीन ऐसे ट्रायल नोट किए जाते हैं जिसमें खिलाड़ी ने सबसे ज्यादा किक की होती है और फिर इन तीनों को जोड़ लिया जाता है, वही उसका स्कोर होता है। तो दोस्तों ये था आपका McDonald soccer test, soccer test के अंतर्गत। अब दूसरा आता है Johnson soccer test. दोस्तों Johnson soccer test उन्नीस सौ तिरसठ में जोसेफ are Johansson ने यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रिटिश कोलंबिया में विश्वविद्यालय के खिलाड़ियों के लिए बनाया। इसका रिलायबिलिटी यानी विश्वसनीयता जो है पॉइंट नाइन टू है। इसका क्या पर्पज है? इसका पर्पज है खिलाड़ी की जनरल सॉकर प्लेइंग एबिलिटी के अंतर्गत फुटबॉल की किकिंग बॉलिंग एबिलिटी को मापना। दोस्तों इसके अंतर्गत क्या क्या इक्विपमेंट की जरूरत होती है? इसमें तीन फुटबॉल इसमें भी होता है, एक प्रारंभिक लाइन पर रखा जाता है, दो अन्य फुटबॉल रखा जाता है, एक किक बोर्ड इसमें भी होता है चौबीस गुणे अठारह फीट का, यानी चौबीस फीट लंबा और आठ फीट चौड़ा, ठीक है। और मार्किंग पाउडर होता है, स्टॉप वॉच होता है, व्हिसल, पेन, पेंसिल, पेपर होता है। और इसका टेस्ट एरिया कैसे बनाते हैं? तो दोस्तों इसमें जो किक बोर्ड होता है वह चौबीस फीट लंबा और आठ फीट ऊंचा होता है, यानी चौबीस गुणे आठ फीट का किक बोर्ड होगा। और किक बोर्ड से पंद्रह फीट की दूरी पर एक स्टार्टिंग लाइन खींची जाएगी, यानी किक लाइन खींची जाएगी। और स्टार्टिंग लाइन से फिर एक पंद्रह मीटर की दूरी पर बॉल बॉक्स रखा जाएगा, जिसमें दो अतिरिक्त फुटबॉल रखा जाएगा। ये तो हुआ टेस्ट एरिया के बाद। अब बात करते हैं टेस्ट एडमिनिस्ट्रेशन यानी प्रोसीजर क्या होता है, कैसे कराया जाता है। तो सबसे पहले खिलाड़ी प्रारंभिक रेखा के पीछे फुटबॉल लेकर खड़ा हो जाता है। फिर परीक्षक द्वारा संकेत गो का संकेत मिलते ही खिलाड़ी फुटबॉल को किक करना स्टार्ट कर देता है और तीस सेकेंड तक किक करना होता है। यानी इसमें तीन ट्रायल दिए जाते हैं, प्रत्येक ट्रायल के बीच तीस सेकेंड का रेस्ट दिया जाता है, यानी तीन मौके दिए जाते हैं। किक करते समय यदि फुटबॉल खिलाड़ी के कंट्रोल से बाहर हो जाती है तो खिलाड़ी पीछे के बॉक्स में जो दो फुटबॉल रखे हैं उसे लेकर फिर से किक करना शुरू कर देता है। इस प्रकार तीस सेकेंड में बॉल को किक बोर्ड पर अधिक से अधिक किक करना होता है।
ये तो हुआ कैसे किया जाता है, इसका प्रोसीजर क्या है। अब बात करते हैं इसकी स्कोरिंग की। तो दोस्तों इसमें तीन ट्रायल दिए जाते हैं, प्रत्येक ट्रायल तीस सेकेंड का होता है, यानी तीस तीस सेकेंड का तीन ट्रायल दिए जाते हैं और तीनों ट्रायल के बीच में, प्रत्येक ट्रायल के बीच में तीस सेकेंड का रेस्ट होता है। और दोस्तों तीस सेकेंड में से सही तरीके से किए गए किक को ही काउंट किया जाता है। फिर तीनों ट्रायल में से सर्वाधिक किक वाले ट्रायल को ही माना जाएगा और वही उसका स्कोर होगा। तो दोस्तों ये था आपका Johnson soccer test. M C Donald soccer test में टेस्ट एरिया क्या था, तीस गुणे साढ़े ग्यारह और नौ फीट की दूरी पर प्रारंभिक रेखा, उसके नौ फीट की दूरी पर दो अतिरिक्त फुटबॉल रखे जाते थे। जबकि Johnson soccer test में क्या है, टेस्ट एरिया चौबीस गुणे आठ फीट का किक बोर्ड था, उसके पंद्रह फीट की दूरी पर प्रारंभिक रेखा, उस उसके भी पंद्रह फीट की दूरी पर दो और फुटबॉल अतिरिक्त फुटबॉल रखे जाते थे। एंड दोस्तों तीसरा सॉकर टेस्ट के अंतर्गत तीसरा टेस्ट है Crew soccer test. Crew soccer test को उन्नीस सौ अड़सठ में वर्नान यन क्रेव द्वारा बनाया गया। इसमें दो बैटरीज यानी टेस्ट आइटम रखे गए हैं, बॉल कंट्रोल और बॉल ड्रिबलिंग। बॉल कंट्रोल की रिलायबिलिटी पॉइंट नाइन सिक्स है और बॉल ड्रिबलिंग की रिलायबिलिटी पॉइंट नाइन टू है। तो दोस्तों ये था soccer test, soccer skill test के बारे में, जिसके अंतर्गत हमने जाना एमसी डोनाल्ड यानी मैकडोनाल्ड soccer test, जिसको उन्नीस सौ इक्यावन में लियोड जी एमसी डोनाल्ड द्वारा बनाया गया स्प्रिंगफील्ड कॉलेज में विश्वविद्यालय के खिलाड़ियों के लिए। एंड फिर दूसरा हम लोग जाने Johnson soccer test, जिसको उन्नीस सौ तिरसठ में जोसेफ are Johansson ने यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रिटिश कोलंबिया में इसको भी विश्वविद्यालय के छात्रों के लिए बनाया गया। एंड तीसरा हम लोग देखें क्रेव सॉकर टेस्ट उन्नीस सौ तिरसठ अड़सठ में वर्नान एन क्रेव द्वारा बनाया गया। तो दोस्तों ये था सॉकर टेस्ट के तीनों आइटम्स के बारे में। I hope कि दोस्तों आपको समझ में आया होगा। ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों तक भी शेयर कीजिए दोस्तों। एंड जितने भी स्किल टेस्ट हैं, badminton badminton test, hockey test, basketball test, table tennis test, इन सब के बारे में अभी नेक्स्ट आने वाले वीडियोज में बताऊंगी। तो दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो ही मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।